हेलो दोस्तों Electronics.com dot Raj में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आप जानेंगे कि आपके पास जो भी घड़ी लाइट, घड़ी की बैटरी, टॉर्च की बैटरी, किसी भी लाइट की बैटरी, मोबाइल की बैटरी, ठीक है, या फिर चार्जर से आने वाला करंट सही दे रहा है कि नहीं, इसका वोल्टेज कितना है कितना नहीं, बैटरी कितना चार्ज है कितना नहीं, वो सब बिल्कुल एक वीडियो के बाद आप पूरी अच्छे तरीके से जाँच करना सीख जाएंगे Multimeter की हेल्प से। तो देखिए, सबसे पहले आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, आपको जो भी वोल्ट चेक करना, मानते हैं कि अगर आपको बैटरी जो डेढ़ डेढ़ वोल्ट की होती है, 1.5 वोल्ट की होती है, तो इसका रेंज हमेशा इससे ज़्यादा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपको 12 वोल्ट का बैटरी चेक करना है और आप 10, 10 वाले रेंज में लगा कर सक कर रहे हैं। 24 वोल्ट की बैटरी चेक करना है तो आप उसको 20 में लगा के चेक कर रहे हैं, रेंज से थोड़ा सा ज़्यादा। जैसे मुझे बैटरी चेक करना है डेढ़ वोल्ट का, तो डेढ़ वोल्ट इससे ज़्यादा कम का ऑप्शन नहीं, तो 20 है, मैं 20 पे चेक करूँगा, ठीक है। और अगर हमको डीसी वोल्ट चेक करना रहता है, मानते हैं कि टीवी बनाना होगा तो उसमें आपको 110 वोल्ट चेक करना होगा, तो 20 पे नहीं करके हम इसको 200 रेंज में करेंगे। इतना तो आपको ऐसे भी पता होगा कि हमेशा ज़्यादा रेंज चेक किया जाता है जांच। तो मैंने 20 ओम लगा, 20 वोल्ट पे लगा दिया। ये डीसी वोल्ट का सिंबल है और ये एसी वोल्ट का है। बैटरी डीसी होती है इसलिए मैंने डीसी रेंज में लगा दिया, ठीक है। और एसी यानी घरेलू सप्लाई इससे करना होगा जाँच एसी में, ठीक है। तो अब देखिए, निगेटिव टर्मिनल पे निगेटिव और पॉजिटिव पे पॉजिटिव जैसे मैंने लगाया 1.58, यानी बैटरी न्यू है, बिल्कुल 1.5 वोल्ट की बैटरी बिल्कुल चार्ज है, ठीक है। उसके बाद ये देखिए 3.7 वोल्ट की बैटरी होती है, माइनस पे मैंने माइनस लगा दिया और प्लस पे प्लस। देखिए 3.78 ये भी बैटरी चार्ज है। अब आपको आपका चार्जर जो है अगर लो चार्ज करे तो आप इसको भी देख सकते हैं, ये सही वोल्टेज दे रहा है। आपको पता है घरेलू जो मोबाइल का चार्जर होता है वो 5 वोल्ट का होता है। प्लस वाले पे प्लस लगाइए और माइनस वाले पे, ठीक है। देखिए मैंने उल्टा कर दिया है, यहाँ पे प्लस पे ब्लैक है इसलिए माइनस आएगा साइन, यहाँ पे मैंने सीधा कर दिया, ठीक है, 5 वोल्ट का, ठीक है, यानी 5 वोल्ट सही दे रहा है। एक बात आप जरूर ध्यान दें, जैसे यहाँ पे उल्टा अगर हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे तुरंत माइनस आएगा। इस माइनस से पता आपको ये पता करना है कि पता चल जाएगा कि आपने जो रेड वाला जो जिस प्रोब पे लगाया है वो निगेटिव है, तब भी माइनस आएगा। अगर सही लगेगा तो कोई माइनस का साइन नहीं आएगा, बिल्कुल सही वोल्टेज आपको दिखाया जाएगा Multimeter के द्वारा, ठीक है। तो आशा करता हूँ वीडियो समझ में आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। कोई कमेंट या सुझाव, कोई कन्फ्यूजन या सुझाव हो तो मुझे कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।